आजकी एपीसोड में हम RAW और JPEG को कंपेयर करेंगे और देखेंगे किस सिचुएशन में कौन सा बहतर रहेगा नमस्कार दोस्तो, मैं डर्मेंच, मैं संजीव, विकेंड फोटेण्ड फोटग्राफी में आपका सौगत करते हैं आज के एपिसोड में हम RAW और JPEG को कंपेर करेंगे और देखेंगे किस सिचुएशन में कौन सा बहतर रहेगा तो चलिए आये, स्टार्ट करते हैं तो धर्म भाई, लोग को यह बताओ, कि यह RAW होता गया, मतलब JPEG क्या होता गया है, यह चीज़े क्या होगी है यह बहुत मतलब होगे, बट हम क्योंकि फोटोग्राफिक टर्म में बात करेंगे, तो RAW और JPEG एक फाइल फॉर्मेट है, सिंपल पहले हम ध्यान देते हैं कि RAW क्या है RAW इस अनप्रोसेस्ट डेटा, मतलब आप कभी भी कोई फोटोग्राफ लेते हो, तो कैमरा की सेटिंग्स, प्लस जितनी भी इन्फोमेशन सेंसर पर आती है, कैमरा भी डिरेक्टली मेमरी काड में राइट करें RAW एक बोल सकते हैं, यह bit format है, just 01 का format है, इसको मेशीन पर सकती है, बट एक normal बंदा नहीं देख सकता है कि इसमें क्या चीज़े है वहीं JPEG क्या है, कि एक तरह का file format है, again, image के लिए use होता है, still image के लिए सर्फ और इसमें information जो है, काफी कम होती है, compared to RAW, क्योंकि जब भी आप फोटोग्राफ लेते हो, आपका aperture क्या है, shutter क्या है, आपने ISO कितना रखा है, white balance क्या रखा है, इन सब को मिलाके, camera एक file प्रोड्यूस करता है, basically वह पहले RAW प्रोड्यूस करेंगा कभी भी, उसके बाद उसको convert करेंगा वह JPEG में, तो जो converted file है, वह JPEG है, जो un-converted file है, जो पूरी के पूरी information रख रहा है, वह हमारा RAW है, तो धरव माई, इस हिसाब से तो जो हमारा mobile है, वह भी camera है, उसमें भी camera है, तो वह भी RAW करता है क्या, सेव, हाँ, जितने भी cameras हैं, चाहे वह mobile हो, DSLR हो, point and shoot हो, य पहले RAW प्रोडियूस करते हैं, फिर आपको result हो, JPEG में process करके देते हैं, DSLR या कुछ high-end cameras, phones, high-end phones हैं, जिसका processor बढ़िया होता है, उसमें आपको पास option है, कि आप दोनों file format रख सकते हैं, RAW प्लस JPEG, सिर्फ RAW या सिर्फ JPEG, तो चलिए, यह तो doubt clear हो गया, ठीक है, तो अ मैंने definition में बताया, कि RAW में सारी information होती है, detailed information पूरी की पूरी होती है, तो इसका फैदा यह है, कि आप जब post processing कर रहे होती हो, तो आपको काफी margin मिलता है, पहली बात, कि आप white balance, post processing में change कर सकते हो, जो कि आपको JPEG में नहीं मिलेगा, RAW जो है 12 या 14 bit format है, जबकि JPEG आपका 8 जो कि इमेज को bright करना चाहो, या इमेज को dark करना चाहो, आपके पास इतना margin होता है, third benefit, picture style, RAW में आप change कर सकते हो, जबकि नहीं कर पाऊगा, post processing में margin बहुत जादा मिलेगा, जबकि आपको नहीं मिलेगा, जबकि यह तो RAW के फायदे हो गए, तो JPEG के के फायदे हैं, ठीक ह बहुत लोग क्या हैं कि RAW में अभी भी क्लिक नहीं करते हैं, they prefer कि हम JPEG के करें, पहली बात कि वो अपनी setting करेक्ट रखते हैं, और they don't want to post process, पॉइंट यह है कि memory, आपका RAW बहुत ज़्यादा memory लेता है, almost 5-6 times, ज़्यादा JPEG से है, RAW आप शेयर नहीं कर पाएंगा, अगर वही आप JPEG क्लिक कर रहे हैं, तो आप डारेक्ट ली शेयर करते हैं, और JPEG में भी editing के scope है, बट RAW के मुकाबले बहुत कम होता है, बगर अगर आप camera के setting सही रख रहे हैं, तो JPEG पे करेक्टी में जाती है, और थोड़ी सी post processing में वो बहतर हो जाती है, ओके, तो धरम कि JPEG का क्या advantage था और RAW का क्या advantage था, अब हम देखते हैं कि हमें किन scenarios पे JPEG यूज़ करना चाहिए, तो देखे, पहले तो यह कि जो आप reporters देखते हैं, यह कहीं भी जाते हैं, photograph क्लिक करते हैं, इनको तुदंत शेयर करना होता है, इनके पास इतना time नहीं है, कि यह post processing कर पा हैं, second thing हमने देखा है कि बहुत सारे wedding photographers, भी JPEG ही यूज़ करते हैं, क्योंकि एक wedding में बहुत सारी photograph हो जाती हैं, एक event में आपको more than 2000-3000 photographs click हो जाती हैं, और high-end cameras में, JPEG में ही इतना margin होता है कि आप उसको post processing कर पाएं, इसके लाब़ अगर आपको पास memory का कमी है, memory कम है, त आप अच्छे से learn करें अपने camera को, camera के settings को, और directly JPEG यूज़ करें, कोई दिख करने हैं, वैसे आप देखोगे, कहीं भी किसी blog पे या किसी channel पे, तो generally वो recommend करते हैं, कि आपको raw use करना चाहिए, बट हमेशा raw use करना सही नहीं है, अगर आप fashion photography कर रहे हैं, या कोई इस टाप क photography कर रहे हैं, जहां आपको photograph को बहुत process करना है, process करके ही उसे market में देना है, basically अगर आप commercial line पे जाते हैं, fashion, advertisement, hoardings, even आप product shoot करते हैं, इन सब चीजे में आपको raw रखना होता है, क्योंकि post processing आगे बहुत होती है, image के ऊपर बहुत सारी like इस पे photoshop effects, photoshop के effects, plus बहुत photoshop करना होत इसको, फिर उसको market में देना होता है, तो इन चीनेरिम में raw रखना चाहिए, तो आज हमने देखा raw जेपेग में क्या फरक होता है, और आप खुद decide करें कि आपको raw सही रहेगा या jpeg, कि सुनी-सुनाई बात हो में ना है, ठीक है, अपना दिमाग खुद लगाए, और किसी के सुनी-सुनाई बात पर ना जाएं, किसे documentation बना जाएं कि आपको raw shoot करना चाहिए, तब ही आप professional photographer हो, ऐसा बिलकुल मिथ्या है, आज के लिए बस इतना ही, अगले episode में फिर्म में लेंगे, तब तक के लिए, नमस्कार.